कि इस्टिक्सिनुर्टी कलास में आप सभी का सवागत है और इस वीडियो में लेगत आया है फ्रेंस टीермस टी का पार्ट आड़तालीश जिसमें सबसी जो फरस्ट वड्ट फ्रेंस वह अप्लोग का टी केटल टी केटल मिक्षूता है फ्रेंस चाय की पानी उबालने की केटल और फ्रेंस आप लोग को हम टी मतलब बताये थे टी का मतलब होता है चाय और केटल यहाँ पर देखिए केटल मिस होता है फ्रेंस डेगची चिक है या पतीली और दोनों को हम लोग साथ चोड़ देंगे तो टी केटल हो जाएगा जो कि चाय की पानी उबालने की केटली होता ह यहाँ पर देखिए दूसरा वर फ्रेंस टी लीफ लीफ का मतलब होता है फ्रेंस पती ओके ध्याने केटलेगा लीफ का मतलब होता है पती आगे अम लोग टी जोड़ दिया है तो चाय की पती हो गया इसका मतलब टी पोट मिस होता है फ्रेंस चाय दानी ओके टीच तो आप की पढ़ाने योग्यों ता है फिरेंस या आप लोग एक और लिख सकते हैं यहां पर शिकलाने योग्य देखिए next word है आप लोग का teaching teaching मिश्वता है फिरेंस सिछा परदान करना teaching का मतलम सिछा परदान करना इस वीडियो का जो लास्ट वर फिरेंस वह है आप लोग का Teach Able Ness Teach Able Ness मिस होता है पढ़ाने की योग्यता ओके चलिए एक बर हो रिपीट करते हैं Tea Kettle बता है चाय का पानी उबालने की केटली Tea Leaf मिस होता है चाय की पत्ती Tea Part मिस होता है चायदानी Teach मिस होता है सिच्छा परधान करना Teach Able मिस होता है पढ़ाने योग्य या सिखलाने योग्य टीचिंग सिच्छा पढ़ान करना टीच एबलनेस पढ़ाने की योग्यता